नमस्कार, आप देख रहे हैं Sports Chat, मैं हूं शशांक सिंह। खबर जुड़ी हुई है KL RAHUL से और KL RAHUL की फॉर्म को लेकर जो बवाल छिड़ा हुआ है और अलग-अलग छोर से जो उन पर सवाल उठाए जा रहे हैं, खासतौर पर एक क्रिकेटर जो लगातार पिछले कुछ दिनों से या टेस्ट सीरीज से पहले से KL RAHUL पर खास तौर पर सवाल उठा रहे हैं, उनका नाम है VENKATESH PRASAD। अब बहुत से लोग हैं जो VENKATESH PRASAD को शायद जानते नहीं है, जो इस जनरेशन के हैं। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि VENKATESH PRASAD को अगर आपको जानना है तो 1996 का वर्ल्ड कप देखना होगा, जो भारत में ही खेला गया था, और आमिर सोहेल का वो सेंड ऑफ देखना होगा। अगर आपको वो भी याद नहीं है तो आप 1999 का वर्ल्ड कप देखिए और पाकिस्तान के खिलाफ उनकी गेंदबाजी देखिए, जिसमें उन्होंने और अनिल कुंबले ने भारतीय जीत के लिए एक अहम भूमिका निभाई थी। इतना भी अगर काफी नहीं है दोस्त, तो मैं आपको बता देता हूं कि VENKATESH PRASAD ने भारत के लिए 161 वनडे इंटरनेशनल मैच खेले हैं, 196 विकेट्स उसमें उन्होंने अर्जित किए। इतना भी नहीं काफी है तो और बता देता हूं, 33 टेस्ट मैच VENKATESH PRASAD ने भारत के लिए खेले, जिसमें 96 विकेट उन्होंने लिए हैं, यानी कुल मिलाकर दो सौ बानवे अंतरराष्ट्रीय विकेट VENKATESH PRASAD के नाम पर हैं। लेकिन आजकल हो यह रहा है कि कोई 4-5 टेस्ट मैच खेला हुआ खिलाड़ी आकर उनको ज्ञान दे रहा है कि सर ऐसा नहीं लगता कि ये टेस्ट मैच के बाद आपको करना चाहिए था भाई। और ऐसे बहुत से और भी लोग हैं जो अपने आप को स्वयंभू क्रिकेट एक्सपर्ट मानते हैं और इस तरीके का ज्ञान बांट रहे हैं। लेकिन अब क्या किया है VENKATESH PRASAD ने, एक बहुत अच्छा काम किया है। ये जितने भी स्वयंभू एक्सपर्ट हैं और ये जितने भी जो 2 मिनट ऑफ फेम जिनको चाहिए, जो जाकर उनके वॉल पर ट्वीट कर देते हैं कि अरे ये और अरे वो, तो इन सभी अंधभक्तों की भक्ति को VENKATESH ने PRASAD दिया है। और वो PRASAD क्या दिया है वो मैं एक एक कर कर आपको दिखाने जा रहा हूं। VENKATESH PRASAD ने सबसे पहला ट्वीट इन अंधभक्तों के लिए किया है, और जो भी क्रिकेटर्स हैं जो जानबूझकर आंखों पर पट्टी बांध लिए हैं, वो अंधे हैं नहीं लेकिन जानबूझकर बन रहे हैं, वो क्यों बन रहे हैं ये तो आप जानते हैं। आ, लेकिन आ, सबसे पहला ट्वीट उन्होंने कहा है कि KL RAHUL को लेकर भैया जो भी आप लोग धारणा बना रहे हैं कि KL RAHUL का OVERSEAS RECORD बहुत अच्छा है, तो उन्होंने कहा कि ये लीजिए। बेसिकली KL RAHUL के लिए जितने भी आंकड़े थे VENKATESH PRASAD ने सबके सामने रख दिए हैं। यानी जितने भी क्रिकेट एक्सपर्ट, जितने भी अपने आप को कुछ जो स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मानते हैं, क्रिकेट जर्नलिस्ट मानते हैं, उन सब का काम VENKATESH PRASAD ने आसान कर दिया। और यह जवाब दिया है उन्होंने अपने ट्वीट के जरिए। ये देखिए, उन्होंने कहा आप कहते हैं ओवरसीज का टेस्ट रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, इतने शतक लगाए हैं KL RAHUL ने, भैया ये लीजिए, ये उनका टेस्ट रिकॉर्ड है, ये आंकड़े आप देख लीजिए। होम और अवे, घर पर उनकी औसत 40 की है और बाहर जो है 30 की औसत है, और 30 की औसत भी छप्पन पारियों में है। तो छप्पन पारियों में 30 की औसत को आप ऐसे कर रहे हैं कि कह रहे हैं कि भाई वो Rohit Sharma और सुनील गावस्कर के बाद हमारा दूसरा सबसे बड़ा ओपनर है। अरे भैया वीरेंद्र सहवाग है, उसके अलावा छत्तीसियों इतने प्लेयर्स आए हैं भारत के, एक से बढ़कर एक, नवजोत सिंह सिद्धू, ऐसे अनगिनत नाम हैं भारत में। और आज भी अगर आप रणजी में से उठा लेंगे तो गिनती कम नहीं होगी। लेकिन ये ट्वीट उन्होंने कहा है और सामने आईना दिखा दिया। अब जो ये अंधभक्त थे वो कंबल में मुंह छुपा रहे हैं, बाहर निकल कर नहीं आए इस ट्वीट के बाद, क्योंकि जो एक दिन पहले तक मुंह खोल कर बोल रहे थे ओवरसीज ओवरसीज, उन वो दिखाई नहीं पड़ रहे दूर दूर तक। नासा ने भी उनको अपनी अलग से मैग्नीफाइंग लेंस से ढूंढा, लेकिन कहीं इन अंधभक्तों का कोई लता पता नहीं चला है। ब्रेकिंग न्यूज, आगे बढ़ते हैं। तो छप्पन पारियों में तीस ओवरसीज टेस्ट में औसत है KL RAHUL की कितनी दोस्त? तीस की, और पांच उन्होंने अर्धशतक लगाए हैं, छह शतक लगाए हैं। तो ये उनका रिकॉर्ड रहा है। अब एक शतक लगाते हैं तो आप सोच लीजिए कि कितने वो फेलियर होते होंगे, और उसके बाद ये उनका पूरा रिकॉर्ड रहा है। अब इसके आगे हम बढ़ते हैं और बात करते हैं VENKATESH PRASAD के दूसरे ट्वीट की, यानी कि उन्होंने कहा कि सिर्फ आपको इस पर फोकस नहीं करना है कि कैसा प्रदर्शन किया KL RAHUL ने, हम बाकियों के भी आंकड़े आपको दिखा दे रहे हैं। shikhar dhawan का उन्होंने आंकड़ा दिखाते हुए कहा कि ये देखिए, ये shikhar dhawan के ओवरसीज के आंकड़े हैं, आप भूल जाइए घर पर किसका कैसा प्रदर्शन है, ओवरसीज की बात हो रही है। चलिए ओवरसीज के आंकड़े दिखाते हैं आपको। तो ओवरसीज में उन्होंने दिखाया कि 40 की करीब करीब औसत है shikhar dhawan की, पांच शतक उन्होंने भी लगाए हैं, लेकिन उनको तो कोई पूछ नहीं रहा है। उसके बाद उन्होंने न्यूजीलैंड में शतक लगाया, श्रीलंका में शतक लगाया, लेकिन कोई पूछने को तैयार नहीं है। पांच पांच शतक उन्होंने लगा दिए और 40 की उनकी औसत है, लेकिन उनको पता नहीं क्यों इतने मौके नहीं दिए गए। ऐसा क्यों है? महज तेईस टेस्ट उन्होंने वहां पर खेले, कुल मिलाकर चौंतीस टेस्ट खेले। ऐसी क्या वजह है कि shikhar dhawan पीछे छूट गए और केएल आगे निकल गए? इस खराब प्रदर्शन के बावजूद, इस तुलना के बावजूद जो अब आपके आंखों के सामने है, अंधभक्त, I want to see you, where are you guys? Anyway, आगे तीसरे पे बढ़ते हैं। मयंक अग्रवाल जो है वो उन्होंने आंकड़ा दिखाया, उन्होंने बताया कि ये देखिए, ये मयंक अग्रवाल के आंकड़े हैं। भैया घर पर उनकी एवरेज सत्तर की है तेरह पारियों में, और दो डबल हंड्रेड हैं, डेढ़ सौ है वानखेड़े जैसी पिच पर, जहां पर बाकी के जितने खिलाड़ी थे वो डूब गए।
तो ग्रेट अगेंस्ट स्पिन और प्रोलिफिक डोमेस्टिक सीजन उनका। हालांकि जो अवे के 12 टेस्ट है, 23 पारियां हैं, वहां पर उनकी औसत 25 की है, जो वहां पर वो थोड़ा सा आ, उनका खराब प्रदर्शन होता है, लेकिन KL RAHUL से इतना भी खराब नहीं है। इनकी 25 की है, उनकी 30 की है। एनीवे आगे बढ़ते हैं। इसके बाद VENKATESH कहते हैं Shubman Gill, सारे कॉम्पिटिटर्स का उन्होंने दिखा दिया मौजूदा। उन्होंने कहा कि Shubman Gill ने कुल मिलाकर 14 ओवरसीज पारियां खेली हैं, लेकिन उसमें भी उनकी औसत सैंतीस की है भाई, 37। KL RAHUL कितनी? 30। Shubman Gill कितनी? सैंतीस। वेयर आर द अंधभक्त? I can't see. Anyway 91 Gabba में जिसने जीत दिलाई, उसके बाद आप इसको कहते हैं कि, और वो चौथी पारी में थी 91 की पारी, लेकिन आप Shubman Gill को, Shubman Gill तो अरे नहीं, KL RAHUL, KL RAHUL पर भरोसा है। चलिए उन्होंने कहा इन सबको छोड़िए, ajinkya rahane की बात कर लेते हैं, जिन्होंने कप्तानी में, जिन्होंने अपनी पारी से जो शतक लगाया था और 36 पर ऑल आउट के बाद से वो तीन मैचों में उन्होंने कप्तानी की, जब विराट वापस आ गए 2020-21 की सीरीज में ऑस्ट्रेलिया से, उन तीन मैचों में कप्तानी करके दो शून्य उनका जो आंकड़ा रहा और दो एक से सीरीज पर कब्जा किया, ऐतिहासिक सीरीज जीत दर्ज की। उनका वो ड्रॉप है, टीम से बाहर कर दिए गए हैं, उनको कोई पूछ नहीं रहा है। उनकी जो औसत है दोस्त, ओवरसीज के 50 टेस्ट मैचों में 40 के करीब की औसत है उनकी, लेकिन उनको भी कोई नहीं पूछ रहा है। ऐसा क्यों होता है ये मैं समझ नहीं पा रहा हूं। अंधभक्त, वेयर आर यू? कहां हैं वो लोग जो KL RAHUL के सपोर्टर्स हैं? क्या शर्म आती है? नहीं आती। चलिए चालू रहिए फिर आप। तो ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये कौन कह रहा है? ये VENKATESH PRASAD कह रहे हैं, इसमें मेरा कोई भी शब्द नहीं है। VENKATESH ने सिर्फ अंधभक्तों को PRASAD दिया है, हमने सिर्फ उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया है। PRASAD जितना बांटो उतना ज्यादा पुण्य मिलता है, ये हमने सुना है। अब इसके बाद ajinkya rahane के आंकड़े के बाद उन्होंने फाइनली एक बात कही। उन्होंने कहा कि केएल जो है वो अगले दो टेस्ट मैचों के लिए भी रिटेन कर लिए गए हैं। अगर उन्हें playing 11 में शामिल किया जाता है तो इंदौर में उनका बेस्ट चांस है शतक लगाने का, फॉर्म में आने का, या जो भी राहुल द्रविड़ उनसे चाहते हैं, या फिर उनके आईपीएल के टीम के ओनर और बीसीसीआई उनसे चाहते हैं, ये बेस्ट चांस है। अगर ये भी नहीं होता तो वो कह रहे हैं मैं हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूं, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, मैं सिर्फ इतना चाहता हूं कि आप जाएं और काउंटी में जिस तरीके से चेतेश्वर पुजारा ने रनों का अंबार लगाया, वहां पर से जाकर आप अपनी फॉर्म को वापस पाएं और एक कॉन्फिडेंट खिलाड़ी के तौर पर वापस आएं, क्योंकि हम जानते हैं कि आपका पोटेंशियल क्या है। लेकिन आठ साल में अगर आप उस पोटेंशियल को टैप नहीं कर सके तो ये जो दो देश में हजारों लाखों खिलाड़ी खेल रहे हैं उनके पोटेंशियल का क्या, ये सवाल है। इस सवाल का जवाब आप भी सोचिए। और वो सारे जो बेमतलब आंखों पर पट्टी बांधकर सपोर्ट कर रहे हैं KL RAHUL को, वो भी सोचें और एक के गलत प्रदर्शन को लेकर आप दूसरे से तुलना करना छोड़ दीजिए। पहले ये देखिए कि कौन खिलाड़ी उसके चलते बाहर बैठा हुआ है। एक छोटा सा सवाल, क्या अभी भी आप मानते हैं कि KL RAHUL is the best opener? जवाब दीजिए हमारे कमेंट सेक्शन में। आप देख रहे हैं Sports Chat, मैं हूं शशांक सिंह, नमस्कार।